किरन जी नमस्ते किरन जी बताईए यह आपके साथ किसको बढ़ाया है आपने यह हमारी बिटिया है क्या नाम बेटी का सदना नाम है अच्चा पड़ती है पेटी जी आजा और आप परिवार में और कौन क्या करते हैं सार हमारे पती काम करते हैं बाहर और हम रोजगार का काम करते हैं बास का काम करते हैं बेना बनाते हैं पंक्खे बनाते हैं और डलिया बनाते हैं उसके साथ सिलाई करते हैं और अन्तोधे जो ग्रामी राजीव का मिसन से जु इस बात का आपको पता कैसे चला? चर हमारे अनुभाव एच्पी गैस कनेक्शन से हमारे जो भाईया लोग हैं हमारे वहां से आये थे और यहां पे कैम लगा के हम लोगों को बताये थे. अच्छा बेटी पढ़ती है तो उसको अभी खाना वना पकाना शिखाया होगा तो उसको तो गैस से खाना पकाना अच्छा लगता होगा? जी बहुत अच्छा लगता गैस खतम हो जाए तो कभी राजी नहीं होती खाना बनाने को. अच्छा आपको एक गैस का कनेशन मिलने से बहुत मदद हुई होगी, अब समय भी बचता होगा? वमारे पास पूरा समय भचता था, हम भचता है. पहले तो ऐसा होथा था कि काम करके हम ठक जाते थे. कभी कब खाना ही नहीं भनता था घर के। सामको आके ऐसे ईस हो जाते थे। इस समय में तो और सर बरसात होने की वज़ए से कि ते लकड़ी सुखवा हो और चाय काम ही कर लो, तब बारिश में तो एकदम सुविदा हो गई आपको, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा, और हमारे जो HP Gas Connection के करमचारियं उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद, हमारी बहुत हेल्प करते हैं? आपका स्वयम सहात्य समूत है, और आप खुद भी कुछन कुछ आर्थिक उपारजन का काम करती हैं, आपने इस योजना के बारे में, आपके जो मंडल बना हुआ है, सब महिला है आपके साथ जुड़ी हुई हैं, क्या उनको इसकाल आप बताया हैं और उ करके कोसिस करती हैं, सर यहीं लागडाउन में लग गया तो थोड़ा बहुत पैसा फंस गया, इसके लिए आप से अनुरोध है कि कुछ आप नजरियां उनके उपर तो उनको उनको गैस कनेक्शन मिल गया है? जी, जी, सब को मिल गया है, वो हमारे साथ ही पा गई है, सब ल बेटी कुछ कहना चाहेगी? बेटी क्या पढ़ती हो? इंटर में. अच्छा, खेल कुद में भाग लेती हो और नहीं लेती हो? क्या सर? खेल कुद में हिस्सा लेती हो? नहीं सर, अभी नहीं लिया है, मम्मी ली थी. किरन जी, यह जानकर संतोस हुआ, कि आप लोगों को गै इस कनेक्शन मिलने में कोई दिक्कत नहीं हुई, बल्कि आप मैं से बहुत से लोगों के घर पर आकर ये सुवीदा दी गई है. 2014 से पहले हमारे देश के गरीब को किसी भी सुवीदा के लिए सरकारी दफ्तोरों के चकर काटने पड़ते थे. चोटी चीज के लिए भी उनको जाना पड़ता था. हम इस स्थित्य को बदलने का प्रयास कर रहे हैं, आप सभी बहनों से बात करने से ये लगा कि अब इन कोशिशों का असर दिखना शुरू हुआ है. जी हम भी आपको तहे दिल से धन्यवाद करते हैं. बहुत बहुत धन्यवाद. हमारी भाई जैसे हैं और पिता सम्मान है, जो भी हैं, आपने हमारी मदद की हम गरीब महिलाओं की दर्ण को सिंजाने हैं. आप सभ बहनों का अस जिन्दगी पर हमारी उमर लग जाए आपको ऐसे ही आप बने रहें.